हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल TEACHING CLASSES में। साथ ही आज हम एक नई वीडियो लेकर आ चुके हैं। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं रोस्टर जीएडी को मिला या नहीं, सीटों की संख्या बढ़ी, रिजल्ट डेट फाइनल कब है और सेफ स्कोर और कट ऑफ क्या है। तो साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम पल पल की अपडेट आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो साथ ही फर्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है कि जीएडी को रोस्टर मिल चुका है या नहीं। तो साथ ही मैं आपको बता दूं, अभी जीएडी को जो रोस्टर है वो शिक्षा विभाग ने भेज दिया है, परंतु अभी जीएडी क्रॉस वेरिफिकेशन कर रहा है, उसके बाद में ये बीपीएससी को प्रोवाइड करा देगा। ये मानकर चलिए कि आपका जो बीपीएससी है वो आज से कल में बीपीएससी को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आ, उसके बाद में रिजल्ट की प्रक्रिया प्रारंभ होगी। साथ ही मैं आपको एक चीज़ और साथ ही मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जैसे ही बीपीएससी को रोस्टर प्राप्त होगा तुरंत उसका रिजल्ट की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और आपको पता होना चाहिए कि जो जीएडी है, जो आपका बीपीएससी है, जो बीपीएससी है वो ऑलरेडी आपके रिजल्ट की जो प्रक्रिया है, जो डेटा है, उसको ऑलरेडी कलेक्ट कर चुकी होगी। तो ये मानकर चलिए कि जो बीपीएससी है वो आपका रिजल्ट बहुत जल्द तैयार कर देगी। ये मानकर चलिए कि एक, एक हफ्ता या दस दिन के अंदर अंदर वो सारा जो रिजल्ट है वो बना देगी और अपनी साइट पर अपलोड कर देगी, क्योंकि आपको पता है साथ ही काफ़ी लंबे समय से जो प्रक्रिया है वो चल रही है और बीपीएससी भी खाली नहीं बैठा होगा साथ ही, ये भी आप समझ लीजिए, क्योंकि बीपीएससी ऑलरेडी सारा डाटा को कलेक्ट कर चुकी होगी और सभी का डाटा सॉफ्टवेयर में फिल भी कर रखा होगा। बस एक फिल्टर अप्लाई करने की आवश्यकता होगी उसको, वो तब करेगी जब उसको सीटों की संख्या, रिक्तियों की संख्या मिल जाएगी। तो साथ ही सेकंड बिंदु है, क्या सीटों की संख्या बढ़ चुकी है? तो मैं आपको एक बार क्लियर कर दूं साथ ही, सीटों की संख्या नहीं बढ़ रही है, क्योंकि आपका जो बैकलॉग है वो आपका टीआरई फोर्थ में ही आने वाला है। जो भी ये बोल रहे हैं कि आपकी बैकलॉग जुड़ेगी वो निराधार बात है, ऐसा कोई भी अभी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि आपकी सीटों की संख्या जुड़ेगी। लेकिन ये तय है कि आपका जो रिजल्ट है वो सतासी हज़ार सात सौ प्लस सीटों पर ही आने वाला है, कम नहीं होंगे, ये मानकर चलिए। क्योंकि पहले ही जो जीएडी है उसने वापस इसीलिए रोस्टर किया था क्योंकि जो आपका पीआरटी था उसमें सीटों की संख्या लगभग चार हज़ार से ज़्यादा घटा दी गई थी शिक्षा विभाग के द्वारा, तो उसको इंक्रीज़ किया गया है और ये जीएडी को मिल चुका है। और फाइनली एक से दो आज या कल में आपका बीपीएससी को ये प्रोवाइड करा दिया जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि रिजल्ट कब तक आ सकता है। साथ ही मैं आपको बता दूं जो रिजल्ट की अनुमानता है, जो रिजल्ट का अनुमान है वो ये मानकर चलेगी पंद्रह नवंबर है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आज से कल में जो बीपीएससी है उसको रोस्टर क्लियरेंस का पत्र मिल जाता है तो जो बीपीएससी है वो विद इन टेन डेज़ के अंदर अंदर भी आपका जो रिजल्ट है वो प्रकाशित करने की क्षमता रखता है। साथ ही सेफ स्कोर कितना होना चाहिए मैं आपको क्लियर कर दूं। साथ ही अगर किसी भी प्रकार की धांधली नहीं होती है। तो अगर आप पीआरटी में हैं, किसी भी छात्र के मार्क्स अगर 80 प्लस माइनस टू है, खासतौर से यूआर के, तो वो सेफ अपने आप को समझ सकता है। साथ ही वहीं अगर आप फीमेल हैं और आपके 72 या 70 प्लस माइनस टू हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। साथ ही इसी प्रकार से नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में भी वो डिपेंड करेगा आपका कितना एप्लीकेशन आया है और कितने छात्रों ने एग्जाम दिया था। और अगर हम कैटेगरी की बात करें तो कैटेगरी में आपके अप्रॉक्स 8 से 10 नंबर आप कम लेकर चल सकते हैं। तो साथ ही इसी प्रकार की अपडेटेड वीडियो आपको देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर पल पल की अपडेट आपके साथ शेयर करते रहते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.